सुनिए अब ध्यान से। पिछले क्लास में हम लोग एस एच ई पर काम कर रहे थे, लेकिन अभी तक आप उसका परिभाषा नहीं लिखे हैं। स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का परिभाषा अभी तक आप नहीं लिखे हैं। आप समझे हैं कि मानक शर्त क्या होता है और उससे रिलेटेड चीज़ों को समझे हैं आप। आप नीचे एरो दीजिए, एक बार कॉपी देखें, लिंक टूटता है तो यही सब दिक्कत। स्टार लगाइए और शॉर्टकट में लिख दीजिए वहाँ पर एस एच ई। अब देखो, एक हो गया हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड और एक हो गया मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, दोनों में क्या अंतर है? यदि किसी भी शर्त पर इलेक्ट्रोड, हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड बनाए तो उसको हम लोग सिंपल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहेंगे, और यदि मानक शर्त पर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बनाए तो उसी को हम लोग मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहेंगे, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहा जाएगा। तो नीचे एरो दीजिए और लिखिए, लिखेंगे जब हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड में, जब हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड में H प्लस आयन का सांद्रण, H प्लस आयन नहीं पहचानते हो क्या H प्लस को? H प्लस आयन का सांद्रण वन एम, वन एम का मतलब वन मोल पर लीटर, वन एम कॉमा ताप 25 डिग्री सी या दो सौ अंठानवे केल्विन तथा हाइड्रोजन गैस का दाब तथा हाइड्रोजन गैस का दाब एक एटीएम हो, एक एटीएम हो तो उस हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को ही तो उस हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को ही मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहते हैं। तो उस हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को ही मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहते हैं।
अच्छा, इसको एक और तरह से हम डिफाइन करते हैं और एक लाइन का मात्र डेफिनेशन है, सुन लो। सुन रहे हैं आप? मानक शर्त पर हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड ही मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहलाता है। क्या वो बाकी सब बात उसमें आ नहीं गया? मानक शर्त का क्या मतलब होता है वो तो अपने आप ऑलरेडी कंसीडर हो गया, ये जैसे ही ये वर्ड हम मानक उसमें जोड़ते हैं तो और करके इसको एक और तरह से डिफाइन कर लेंगे। मानक शर्त पर, मानक शर्त पर हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड को ही हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड को ही एस एच ई कहते हैं। जल्दी से फिगर ड्रॉ कर लीजिए आप। ये जो बोर्ड पर अभी बना, यह एक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है। अभी अभी ये क्या है? हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। अभी ये एस एच ई नहीं है, लेकिन हम जैसे ही यहाँ पर कहें कि यहाँ पर हम हाइड्रोजन गैस जो है यह डालते हैं वन ए टी एम प्रेशर से, जैसे ही इसके बगल में लिख दिया जाए टेम्परेचर 25 डिग्री सी है और इस बर्तन में H plus ion का सांद्रण वन एम है, तो अब यह हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड नहीं बल्कि मानक हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड हो गया और इसी को हम लोग क्या बोलेंगे? S H E.
चलो ये हो गया, लिख लिया। सुनो, नोट करके एक बेहद इंपॉर्टेंट बात लिखो, लिखेंगे एस एच ई के, S H E, S H E बोले तो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, मानक hydrogen electrode. S H E के मानक इलेक्ट्रोड विभव, एस एच ई के मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान शून्य होता है। एस एच ई के मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान शून्य होता है। ये जो बात अभी हम लिखे हैं इसकी ज़रूरत आगे आपको पड़ेगी, जब पड़ेगी तब हम इसके बारे में डिटेल में बोलेंगे। लिखिए सेल का वैद्युत वाहक बल, या इसी को सेल विभव भी कहा जाता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ऑफ सेल, या इसी को इंग्लिश में सेल विभव को cell potential कहा जाता है।
ये इंडिकेट किया जाता है EMF of cell से, या ये इंडिकेट किया जाता है ई सेल से। हम कोई इक्वेशन को लिख के नहीं जोड़ दिए, ये सब हेडिंग है और सब एक के बात है घूम फिर के। और इसको हम लोग बोलते हैं सेल का वैद्युत वाहक बल। आप हेडिंग भी उतारिए और सुनिए भी, और कुछ बातों को याद कीजिए, दिमाग को तेज बनाइए, एक साथ कई काम करना है आपको। आप याद कीजिए, हम लोग दो टर्म पढ़े थे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में, एक था एनोड और दूसरा था कैथोड। एनोड पर ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन होता था, कैथोड पर रिडक्शन हाफ रिएक्शन होता था। ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन होने के कारण एनोड पर जो पोटेंशियल डेवलप होता था उसको हम लोग ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कहते थे, और कैथोड पर रिडक्शन हाफ होने के कारण जो पोटेंशियल डेवलप होता था उसको हम लोग रिडक्शन पोटेंशियल कहते थे। मान लीजिए आप किसी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का निर्माण किए, एक बना एनोड और दूसरा बना कैथोड। एक तरफ ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन हो रहा है, दूसरे तरफ रिडक्शन हाफ रिएक्शन। तो निश्चित है कि एक तरफ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल डेवलप हो रहा होगा और दूसरे तरफ रिडक्शन पोटेंशियल। तो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल डेवलप हो रहा होगा यानी एनोड का, और जिसका रिडक्शन पोटेंशियल डेवलप हो रहा होगा यानी कैथोड का, इस दोनों के मान को आप आपस में जोड़ दीजिए। इसी जोड़ को क्या कहा जाता है? सेल का वैद्युत वाहक बल। यानी एक सीधी सी बात है, वैद्युत रासायनिक सेल में एनोड के ऑक्सीकरण विभव और कैथोड के अवकरण विभव के योग को सेल का वैद्युत वाहक बल कहते हैं। समझे हम क्या क्या बोले सो? और बेहतर समझिएगा, हम आगे उस पर और काम करेंगे। अभी आप डिफिनेशन लिखिए, लिखेंगे वैद्युत रासायनिक सेल में, वैद्युत रासायनिक सेल में एनोड के ऑक्सीकरण विभव, वैद्युत रासायनिक सेल में एनोड के ऑक्सीकरण विभव तथा कैथोड के तथा कैथोड के अवकरण विभव, एनोड के ऑक्सीकरण विभव तथा कैथोड के अवकरण विभव के योग को cell का वैद्युत वाहक बल कहते हैं। cell का वैद्युत वाहक बल कहते हैं। इसे emf, इसे emf या ई cell से सूचित किया जाता है। इसे emf या ई cell से सूचित किया जाता है। लिख लिया क्या? देखो, पिछले क्लास में जो इलेक्ट्रोकेमिकल cell हम लोग बनाए थे पिछले एक दो क्लास पहले, उसमें जो मीटर रीडिंग हमको दे रहा था, वोल्ट मीटर, एक्चुअल में वो रीडिंग ही क्या कहलाता है? ई cell। ये इसका प्रैक्टिकल बात है। वोल्ट मीटर जो रीडिंग हम लोगों को देता है वही क्या कहलाता है? ई cell। तब आपके दिमाग में आएगा कि सर वोल्ट मीटर तो पोटेंशियल डिफरेंस का रीडिंग देता है और आप यहाँ पोटेंशियल को क्या कर दिए, जोड़ दिए। ये बात फिजिक्स में आप पढ़े होंगे। हम आपको बताते हैं कि वास्तव में वो पोटेंशियल डिफरेंस ही है, हम जो जोड़े हैं वो क्यों जोड़े हैं उसका रीजन आपको पाँच मिनट के अंदर पता चल जाएगा। अब देखिए यहाँ ध्यान से, अभी तुरंत हम बोले हैं ई cell बराबर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑफ एनोड। क्या इतना समझ सकते हो या नहीं? cell विभव बराबर एनोड का ऑक्सीकरण विभव प्लस कैथोड का अवकरण विभव। तो इसी को हम लिख दें रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड। जो परिभाषा आप लिखें, क्या उस परिभाषा के हिसाब से हम ये बात लिख सकते हैं या नहीं? चलिए, इसको और हिंदी में बोला लिखने के लिए मुँह में फुला देंगे, सही कह रहे हैं। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को हम चाहें तो रिडक्शन पोटेंशियल कह सकते हैं, लेकिन बस हमको एक काम करना होगा, प्लस को क्या करना पड़ेगा? अब ये कुछ नहीं है तो प्लस वैल्यू है, अभी अब ये माइनस में चला जाएगा और माइनस में जाने के बाद ये ओपी नहीं आरपी हो जाएगा। तो आरपी ऑफ क्या लिखें? कैथोड। कैथोड बदल तब तो चौपट हो जाएगा रे, तब तो पूरा बातें बदल गया। तुम एनोड के ऑक्सीकरण विभव को रिडक्शन पोटेंशियल के रूप में लिखना चाहते हो तो वहां पर माइनस लगे तो वो ये तो एनोड ही रह जाएगा ना।
पूरा देता है उल्टा पुल्टा कर, सब मिलाइए देंगे आज। Plus reduction potential of cathode. अब देखो हम ऐसा क्यों किए, हम तुमको बताए थे ना कि ऑक्सीकरण उत-, ऑक्सीकरण की अभिक्रिया हो या अवकरण की अभिक्रिया हो, ऑक्सीकरण विभव उत्पन्न हो या अवकरण विभव हो, लेकिन हम लोग हमेशा उसको अवकरण विभव ही मान के चलते हैं। एक टर्म में पढ़ने, पढ़ने पर ना थोड़ा बेहतर समझ में आता है, इसलिए हम ऐसा करते हैं। बुक में भी देखिएगा सिर्फ रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू दिया हुआ रहेगा, तो आप खुद से निकाल लो ना उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, साइन उल्टा कीजिए अपने आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल में वो कन्वर्ट कर जाएगा। तो हम क्या किए, दोनों का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को भी किसमें कन्वर्ट कर दिए, रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म में। अब देखो ये दोनों टर्म एक जैसा हो गया, reduction potential reduction potential, plus वाले को इधर लिखिए, माइनस वाले को उधर लिखिए, तो ई सेल बराबर हो जाएगा reduction potential of cathode minus reduction potential of. अब बताइए पोटेंशियल का डिफरेंस आया, उस समय अपोजिट पोटेंशियल था इसलिए हम जोड़ दिए थे, और जब सेम पोटेंशियल रहेगा तब हम घटाएँगे ही, जैसा आप पहले पढ़े हुए होंगे। तो इसका ये मतलब हुआ कि cell potential को यानी cell विभव को या cell के वैद्युत वाहक बल को एक और तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। हम कह सकते हैं कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड के अवकरण विभव के अंतर को cell का वैद्युत वाहक बल या EMF of cell या ई सेल कहा जाता है, या cell विभव कहा जाता है। क्लियर हुआ ये चीज़? तो उसको समझने के लिए पहले आपको ये लिखना पड़ेगा। लिखिए, लिखिए दूसरा डेफिनेशन इसका लिखेंगे, कैथोड के अवकरण विभव, कैथोड के, कैथोड के अवकरण विभव, कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड, अरे हाँ सही है, कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड के अवकरण विभव, कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड के अवकरण विभव के अंतर को, हम सही बोल रहे हैं, गलत बोला नहीं जा रहा है। कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड के अवकरण विभव के अंतर को cell का वैद्युत वाहक बल कहते हैं, cell का वैद्युत वाहक बल कहते हैं। क्या जी समझ में आया? अब कुछ इंपॉर्टेंट टर्म जानिए आप, सुनो ना थोड़ा ध्यान से।
हम इलेक्ट्रोड का निर्माण दो कंडीशन में कराते हैं, एक स्टैंडर्ड कंडीशन पर और एक नॉर्मल कंडीशन पर। स्टैंडर्ड कंडीशन बोलने के साथ ही तीन चीज़ फिक्स हो जाता है, टेम्परेचर, प्रेशर और आयन का कंसंट्रेशन। टेम्परेचर 25 डिग्री सी फिक्स होता है, प्रेशर 1 एटीएम फिक्स होता है और आयन का सांद्रण 1 एम फिक्स होता है। लेकिन जब हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड नहीं बोलते हैं, यानी मानक इलेक्ट्रोड पर बात नहीं करें या दूसरे तरीके से यदि इलेक्ट्रोड को बनाएं, तो वहाँ पर टेम्परेचर, प्रेशर और आयन का सांद्रण आपको जो मन में है पागल की तरह ले लीजिए। विभव दोनों स्थिति में पैदा होता है, चाहे मानक शर्त पर इलेक्ट्रोड हो या किसी अन्य शर्त पर, लेकिन नाम बदल जाता है दोनों का। एक को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोड विभव और एक को कहा जाता है मानक इलेक्ट्रोड विभव। Electrode potential, standard electrode potential. बात समझ में आ रही है? तो जब ये मानक वर्ड लग जाए ना किसी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में, तो तुरंत समझ लीजिए कि वहां पर इलेक्ट्रोड का तीन कंडीशन दिया हुआ है या उस तीन कंडीशन के अंतर्गत ही वहां पर पोटेंशियल डेवलप हो रहा है। आई बात समझ में? तो इस आधार पर यदि हम किसी सेल का निर्माण करें, और किसी सेल का निर्माण दो इलेक्ट्रोड से पॉसिबल है, एक इलेक्ट्रोड मेरे इस हाथ में है मान लो जिंक, और एक इलेक्ट्रोड मेरे इस हाथ में है मान लो कॉपर। इसको भी हम मानक शर्त दिए, इसको भी हम मानक शर्त दिए, तब तो पूरा सेल मानक शर्त पर आ गया। तब सेल का जो विभव उत्पन्न होगा, जिसको हम सेल विभव अभी कहते हैं, क्या उसको तुम साधारण सेल विभव कहोगे? क्या कहलाएगा वो? वो मानक सेल विभव कहलाएगा, वो मानक वैद्युत वाहक बल कहलाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? तो इस आधार पर यदि हम कुछ कंसेप्चुअल बातों को देखें, तो यदि मानक शर्त पर हम यदि ये काम करते हैं, तो एनोड पर जो विभव उत्पन्न होगा उसको हम लोग मानक ऑक्सीकरण विभव कहेंगे, और मानक शर्त पर यदि कैथोड पर काम करते हैं तो, तो वहां पर जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल डेवलप होगा उसको हम लोग मानक अवकरण विभव कहेंगे। तो यदि हम इस ओपी को एसओपी कह दें तो इसका मतलब समझ गए कि ये एनोड मानक शर्त पर चला गया। यहाँ भी यदि हम एस कर दें तो ये कैथोड मानक पर चला गया, तो क्या ई सेल नॉर्मल रहेगा? तो ई सेल में एस ई सेल नहीं लगाते हैं, इसमें लगाते हैं नॉट, ई नॉट, इसको बोलेंगे ई नॉट सेल। यहाँ भी जैसे ई नॉट सेल होगा तो ये हो जाएगा minus S R P plus S R P, तो यहाँ भी E naught S R P of cathode minus S R P of anode.
अब दो तीन टर्म का खूब यूज हुआ। ओपी का क्या मतलब हुआ बताओ, जल्दी बताओ। Oxidation potential at any condition. RP का मतलब reduction potential at any temperature, any pressure and any, and any concentration of ion. SOP का क्या मतलब हुआ? Standard oxidation potential, it means oxidation potential at standard condition. SRP का क्या मतलब हुआ? Standard reduction potential at standard condition और स्टैंडर्ड रिडक्शन potential. ई सेल का क्या मतलब हुआ? Cell potential at any condition. और ई नॉट सेल का क्या मतलब हुआ? स्टैंडर्ड cell potential, मानक सेल विभव, सेल विभव, मानक सेल विभव, मानक अवकरण विभव, मानक ऑक्सीकरण विभव, ऑक्सीकरण विभव, अवकरण विभव। अब आपसे ये उम्मीद करें कि ये छह टर्म कहीं भी यूज में आएगा तो तुरंत आपके दिमाग में इसका सारा कंसेप्ट नाचना शुरू कर देगा। नहीं नाचा तो तू नाच नाच जाएगा पूरे चैप्टर में। बात समझ में आ रही है? फंसोगे उलझोगे बहुत बुरी तरह यदि ये सब टर्म क्लियर नहीं रहा तो। तो आप लिखिए आगे ये बात। और इसमें कुछ अलग हो गया क्या? कुछ अलग नहीं हुआ है, बात वही है, सिर्फ सबको हम मानक पर लेके चले गए तो बातें थोड़ी सी बदल गई, सिंबल चेंज कर गया। इस सबको तुम अपने से लिख लोगे या इसको हमको लिखना पड़ेगा? सच में लिख लोगे? हम एक बार फिर से बोल दे रहे हैं। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑक्सीकरण विभव, रिडक्शन पोटेंशियल अवकरण विभव, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल मानक ऑक्सीकरण विभव। हम लिखिए देते हैं क्या कि तुमको हम बकलोल समझते हैं, हो ही बकलोल कहने पर तकलीफ कितना होता है। रोड पर साइकिल लगाने में कोई दिक्कत नहीं होता होगा, उस समय तो अपने आप को बहुत होशियार समझता होगा। Oxidation potential, reduction potential, standard oxidation potential, यदि सेल का वैद्युत वाहक बल मानक शर्त पर निकालने के लिए कहेगा तो ये सब फॉर्मूला लगाएँगे, और किसी नॉर्मल शर्त पर कहेगा तो ये सब जो लाल से एस लिखा हुआ है ये सब अपने आप हट जाएगा, जो पहले लिखा हुआ था इससे पहले। Standard reduction potential, cell potential, standard cell potential. और तुमको यह भी ध्यान रखना है कि इसी किसी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में एक इलेक्ट्रोड स्टैंडर्ड कंडीशन पर हो और दूसरा इलेक्ट्रोड यदि स्टैंडर्ड कंडीशन पर नहीं हो, तब वहाँ पर स्टैंडर्ड की बात होगी ही नहीं। यानी स्टैंडर्ड की बात तब होगी जब पूरा का पूरा सिस्टम स्टैंडर्ड कंडीशन पर होगा। क्या बात समझ में आ रही है ये बात? जैसे किसी हाफ इलेक्ट्रोड के लिए काम कर रहा है, स्टैंडर्ड कंडीशन पर है, तब हम S R P S O P कहेंगे। फिर दूसरे के लिए भी वही बात है, लेकिन पूरा सेल के लिए जब हम काम करेंगे तो पूरा सेल का E cell, E naught cell तब कहलाएगा, यानी स्टैंडर्ड cell potential तब कहलाएगा जब दोनों इलेक्ट्रोड मानक शर्त को पूरा कर रहा हो। मतलब दोनों तरफ आयन का सांद्रण वन एम हो, दोनों तरफ प्रेशर की यदि बात हो, गैसियस इलेक्ट्रोड है तो प्रेशर वन ए टी एम हो, और दोनों तरफ टेम्परेचर पच्चीस। क्या हुआ? क्या? उसका तो जीरो होता है, वो हमेशा जीरो होता है। वो कल बताएँगे, वहीं वहीं से अब कल स्टार्ट होगा नेक्स्ट क्लास। क्या हुआ? इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल पोटेंशियल निगेटिव या पॉजिटिव नहीं होता है। पोटेंशियल हमेशा एक न्यूमेरिकल वैल्यू होता है और उसको हम हमेशा पॉजिटिव निगेटिव इस आधार पर मानते हैं कि उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है या रिडक्शन। आप खड़े हो जाइए, आपका क्वेश्चन क्लियर नहीं है, हम आपके क्वेश्चन को क्लियर कर देते हैं आपकी बातों में। यदि मान लीजिए किसी इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, किसी इलेक्ट्रोड पर यदि ऑक्सीडेशन की घटना हो रही है तो उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव हो। सब लोग ध्यान से सुनना, किसी इलेक्ट्रोड पर यदि ऑक्सीडेशन हो रहा है तो उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव होगा, और यदि किसी इलेक्ट्रोड पर रिडक्शन हो रहा है तो उसका रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव होगा। अब आप अपने मन के हिसाब से आप उसको प्लस माइनस कर सकते हैं। मन के हिसाब से का मतलब जो हो रहा है उसके विपरीत यदि आप बात बोलिएगा तो वो साइन अपने आप क्या हो जाएगा, निगेटिव। जैसे हो रहा है ऑक्सीडेशन और आप कह रहे हैं कि सर इसका रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, तो वो माइनस हो जाएगा। हो रहा है रिडक्शन और आप उसके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बात कर रहे हैं तो हो जाएगा माइनस।
आई बात समझ में? तो यहाँ पर माइनस प्लस का कोई कंफ्यूजन है ही नहीं। और सब लोग इस बात को ध्यान में रखिए, और जिसका ऑक्सीडेशन होगा उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव होगा, और जिसका रिडक्शन होगा उसका रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव होगा। आई बात समझ में? और ये फॉर्मूला कभी कभी ना तुमको कंफ्यूजन देगा कि स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल में कैथोड पहले था कि एनोड, तो तुम उतना सोचना मत, तुम बस ये गौर इसमें थोड़ा यहाँ जोर डालना दिमाग पर, और तुम ये सोचना कि ऑक्सीडेशन होता है तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव होता है, और एनोड का ऑक्सीडेशन होता है तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑफ एनोड और रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड, दोनों को जोड़ देना। और यदि तुमको दोनों को रिडक्शन के टर्म में ले जाना है तो पहले ऑक्सीडेशन के टर्म में लिख लेना, ऑक्सीडेशन को साइन बदल के माइनस कर देना, अपने आप तुमको पता चल जाएगा कि एनोड पहले रहेगा कि कैथोड। ये यही ट्रिक हम अपना के पढ़ा करते थे, इसलिए हम तुमको बता रहे हैं। क्या बोलना चाह रहे बोलिए,
E naught cathode minus E naught anode E naught cathode minus E naught anode
क्या हुआ? Anode,
E naught cathode minus E naught anode
anode, anode,
E naught cathode cathode minus E naught anode.
E naught. अच्छा आप ये बोल रहे हैं, हाँ ये सही है, ये भी तो सही है, एक ही बात हुआ ना जी। ई नोट कैथोड का मतलब हो गया reduction potential of standard reduction potential of cathode, और जब आप ई नोट एनोड बोलेंगे तब एनोड जैसे ही आप बोलते हैं यहाँ पर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बात होगी। तो एक्चुअल में इस टर्म में ना ये ज़्यादा क्लियर नहीं हो पाता है, समझे? लेकिन क्लियर यदि तुम करना चाहते हो तो तुमको अपने हिसाब से सोचना पड़ेगा। क्या सोचना पड़ेगा कि हम ई नोट एनोड लिख दिए यहाँ पर, एनोड है तो ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन है नोट लगाया हुआ है तुम, इसका मतलब स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। अब आगे तुमको किस चीज़ की ज़रूरत है, एनोड के रिडक्शन पोटेंशियल की ज़रूरत है या एनोड के ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की ज़रूरत है, उस हिसाब से वो वैल्यू या तो प्लस होगा या फिर माइनस होगा। तुमको यदि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की ज़रूरत है तो निश्चित ये पॉजिटिव होगा, और यदि ई नॉट एनोड लिख दिए हो तुम और तुमको रिडक्शन पोटेंशियल की ज़रूरत है तो निश्चित है कि उसका वैल्यू निगेटिव होगा, समझे? साइन में काफ़ी कंफ्यूजन होता है इसमें, और कंफ्यूजन जैसा कुछ नहीं है यदि आप पैरेलल समझें तब। क्लियर हुआ आपका बात, आप जो कहना चाह रहे हैं? हालाँकि आप जो ये बात बोल रहे हैं ये सब आगे ये टर्म यूज में आएगा, E naught cathode, E naught anode, अभी हम उसका यूज नहीं किए चुके, ये पहली बार आया है। यहाँ पर यदि हम इसको टच करेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। अब आगे नेक्स्ट इक्वेशन स्टार्ट होने वाला है, उसमें इस सब का बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा आपको। हमको ऐसा लगता है कि आप ये सब पढ़े हुए, इसीलिए आप थोड़ा सा डिस्कस कर लिए। बैठ जाइए, अभी आप वहाँ तक पहुँचे नहीं हैं। हो गया, बाकी बात नेक्स्ट क्लास में।